हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है रवि और आप सभी का मैं स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel current affairs by Ravi पर। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए 13 फरवरी 2024 के daily current affairs के क्वेश्चन इस वीडियो में लेकर आया हूं। मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सेलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी exam की तैयारी कर रहे हो, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहने वाला है। फ्रेंड्स, सभी क्वेश्चन को हम बिल्कुल डिटेल में मैप के साथ और फोटो के साथ समझेंगे। तो चलिए शुरू कर लेते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नौसेना प्रमुख एडमिरल आर हरि कुमार ने नई रक्षा प्रणाली जिसका नाम है प्रिसीजन अप्रोच रेडार का उद्घाटन कहाँ किया है? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन ए, अंडमान निकोबार द्वीप समूह में। याद रखना है, अंडमान और निकोबार में नौसेना प्रमुख एडमिरल आर हरि कुमार ने नई नौसेना रक्षा प्रणाली जिसका नाम है प्रिसीजन अप्रोच रडार, इसका उद्घाटन किया है। डिटेल में अगर हम समझें, इसका उद्घाटन दक्षिण अंडमान द्वीप पर स्थित आईएनएस उत्क्रोश में किया गया है। फ्रेंड्स, ये लाइन आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपसे एग्जाम में पूछ लेंगे, बताओ ये जो रडार है इसका उद्घाटन कहाँ पर हुआ है? आपका आंसर होगा आईएनएस उत्क्रोश में। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट लाइन थी आपके लिए। डिटेल में अगर हम और समझें, प्रिसीजन अप्रोच रडार भारी बारिश और कोहरे जैसी कम दृश्यता वाली स्थितियों में विमान को सुरक्षित रूप से उतारने में मददगार होगा और कम दृश्यता में भी अत्यधिक सटीक क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर मार्गदर्शन प्रदान करेगा। ये आपको ध्यान रखना है। देखो फ्रेंड्स, बात यहाँ पे हुई है अंडमान और निकोबार की, तो इसके बारे में कुछ आपको एक्स्ट्रा फैक्ट बता देता हूँ। देखो फ्रेंड्स, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह जो है, सबसे पहले आपको बताना चाहता हूँ कहाँ पर है ये। ये है बंगाल की खाड़ी में। और अंडमान निकोबार की राजधानी क्या है? पोर्ट ब्लेयर है। सबसे ऊंची चोटी पूछी जाती है वो है सैडल पीक। और आपसे पूछा जाता है बताओ अंडमान निकोबार द्वीप समूह में लगभग कितने द्वीप हैं, तो आपका आंसर होगा 572। ये भी आपको ध्यान रखना है। और अंडमान द्वीप समूह और निकोबार द्वीप समूह को कौन अलग करता है? 10 डिग्री चैनल अलग करता है। ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, पंद्रहवें आईसीसी अंडर 19 विश्व कप 2024 का एक दिवसीय खिताब किसने जीता है? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन सी, ऑस्ट्रेलिया की टीम ने। याद रखना है, ऑस्ट्रेलिया की टीम ने पंद्रहवें आईसीसी अंडर 19 विश्व कप 2024 का खिताब जीत लिया है। डिटेल में अगर हम समझें, इसका आयोजन हुआ था दक्षिण अफ्रीका में 19 जनवरी से 11 फरवरी 2024 तक। विजेता रही है ऑस्ट्रेलिया की टीम, उपविजेता भारत की टीम। संस्करण पंद्रहवां खेला गया है। और फ्रेंड्स, अगर हम बात करें ऑस्ट्रेलिया टीम के कप्तान कौन रहे हैं, ह्यूइस विब्जैन जो हैं ऑस्ट्रेलिया टीम के कप्तान रहे हैं। भारतीय टीम के कप्तान उदय सहारन, ये भी आपको ध्यान रखना है। और इसी के साथ आपको बताना चाहता हूँ, ऑस्ट्रेलिया ने चौथी बार आईसीसी अंडर 19 का खिताब अपने नाम करा है। एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। और फ्रेंड्स, अगर हम बात करें ऑस्ट्रेलिया की लोकेशन की, ये आप हमारा प्यारा भारत देख रहे हो फ्रेंड्स, यहाँ पे है ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, किस देश ने अंटार्कटिका के वैज्ञानिक अध्ययन के लिए क्विनलिंग स्टेशन को लॉन्च किया है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन बी, चीन। चीन देश ने फ्रेंड्स अंटार्कटिका के वैज्ञानिक अध्ययन के लिए क्यूनलिंग स्टेशन को लॉन्च करा है। डिटेल में अगर हम समझें, यह रॉस सागर में इनएक्सप्रेसिबल द्वीप पर स्थित है। क्विनलिंग स्टेशन अंटार्कटिका में चीन का पांचवा अनुसंधान स्टेशन है। उद्देश्य जान लेते हैं, जैविक समुद्र विज्ञान, ग्लेशियोलॉजी, समुद्री पारिस्थितिकी और अन्य वैज्ञानिक विषयों को शामिल करते हुए विविध अनुसंधान गतिविधियों का संचालन करना इसका मुख्य उद्देश्य रहेगा। बात यहाँ पे चीन की हुई है तो राजधानी क्या है? बीजिंग है। चीन की मुद्रा क्या है? रेनमिनबी है और युआन है। और यहाँ के राष्ट्रपति हैं शी जिनपिंग। देखो फ्रेंड्स, ये तो मैंने आपको बता दिया कि अंटार्कटिका का वैज्ञानिक अध्ययन करने के लिए क्विनलिंग स्टेशन को लॉन्च किया है चीन देश ने। यहाँ पे बात अंटार्कटिका की हुई है फ्रेंड्स, काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन जो है ना अंटार्कटिका से जुड़े एग्जाम में पूछे जाते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन तो फ्रेंड्स यही आ जाता है अंटार्कटिका से जुड़ा हुआ कि अंटार्कटिका की खोज किसने करी थी, तो आपका आंसर होगा जेम्स कुक ने करी थी। यहाँ पे लिख देता हूँ, जेम्स कुक ने करी थी। और आपसे एग्जाम में पूछा जाता है कि अंटार्कटिका का सर्वोच्च शिखर कौन सा है, तो आपका आंसर हो जाएगा माउंट विंसन। ये भी आपको ध्यान रखना है। और अगर आपसे एग्जाम में ये पूछा जाए कि अंटार्कटिका में भारत के स्थायी और परिचालन अनुसंधान केंद्र कौन से हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिए, तो आपका आंसर क्या होगा? दक्षिण गंगोत्री, ठीक है, दक्षिण गंगोत्री, भारती और मैत्री, ये तीन हैं भारत के अनुसंधान केंद्र अंटार्कटिका पर। आई होप फ्रेंड जो भी आपको मैं एडिशनल फैक्ट बता रहा हूँ आपको बहुत अच्छे से समझ में आ रहा होगा और यकीन मानिए एग्जाम में आपको हूबहू देखने को मिलने वाले हैं क्वेश्चन अंटार्कट। और वहीं फ्रेंड्स अगर हम बात करें चीन की लोकेशन की, ठीक है, तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा प्यारा भारत है और चीन हमारा पड़ोसी देश है। ये जो आपको ब्लू कलर का दिख रहा है ना बड़ा सा देश, यही है चीन। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, आतंकवाद के लिए अनुकूल हिंसक उग्रवाद को की रोकथाम के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस 2024 कब मनाया गया है? राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन ए 12 फरवरी। 12 फरवरी को मनाया गया है आतंकवाद के लिए अनुकूल हिंसक उग्रवाद की रोकथाम के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस। थीम देख लेते हैं, थीम है इसकी living together fostering community resilience to prevent violent extremism as when conductive to terrorism। ठीक है भाई, थीम काफ़ी लंबी है इसलिए एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं होती है, बस आपको दिवस याद रखना है, 12 फरवरी को मनाया जाता है ये दिवस। अब देखो फ्रेंड्स, मैं आपको ना कुछ पिछले दिवस जो आए हैं वो आपको रिवाइज करवा देता हूँ। जनवरी 2024 के महत्वपूर्ण दिवस को हम रिवाइज करेंगे। पराक्रम दिवस 23 जनवरी को मनाया गया है। अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस 24 जनवरी को मनाया गया है। राष्ट्रीय मतदाता दिवस 25 जनवरी को। राष्ट्रीय पर्यटन दिवस 25 जनवरी को। ये सभी एक्स्ट्रा फैक्ट आपने ध्यान रखने हैं। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, और एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। क्वेश्चन है हमारा, के पी पी नाम्बियार पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा option A S Somanath. S Somanath को के पी पी नाम्बियार पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है। फ्रेंड्स ये आप फोटो में देख सकते हो।
डिटेल में अगर हम समझें, आपको बताना चाहता हूँ, एस सोमनाथ इसरो के वर्तमान अध्यक्ष हैं और इसरो क्या है, भारत की स्पेस एजेंसी का नाम है। और इनको यह पुरस्कार क्यों दिया गया है, अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी में उनके नेतृत्व और नवाचार के लिए। बात यहाँ पे इसरो की हुई है, आपको बता चुका हूँ इंडिया की स्पेस एजेंसी है, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन हिंदी में फुल फॉर्म होता है। 15 अगस्त 1969 को इसकी स्थापना हुई थी, एग्जाम में डायरेक्टली पूछा जाता है। मुख्यालय कहाँ पर है, बेंगलुरु कर्नाटक में। संस्थापक हैं विक्रम साराभाई। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, टाटा ट्रस्ट ने किस राज्य में भारत के पहले छोटे पशु अस्पताल का उद्घाटन करने की घोषणा की है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन सी, महाराष्ट्र के मुंबई में टाटा ट्रस्ट ने भारत के पहले छोटे पशु अस्पताल को का उद्घाटन करने की घोषणा करी है। कहाँ पर होगा ये? मुंबई के महालक्ष्मी क्षेत्र में। इसकी लागत आएगी एक सौ पैंसठ करोड़ रुपए, क्षेत्रफल होगा दो दशमलव दो एकड़ में। और वहीं अगर हम बात करें इसका उद्देश्य क्या होगा, इस अस्पताल में कुत्तों, बिल्लियों, खरगोश और अन्य छोटे जानवरों के लिए 24/7 की सुविधा उपलब्ध होगी। और टाटा सन्स के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? नटराजन चंद्रशेखरन। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, एग्जाम के लिए आप इसको डबल स्टार मार्क कर लीजिए। पुरानी पेंशन योजना यानी कि ओपीएस लागू करने वाला पूर्वोत्तर का पहला राज्य कौन सा बना है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन बी, सिक्किम। सिक्किम जो है ये पुरानी पेंशन योजना लागू करने वाला पूर्वोत्तर का पहला राज्य बन गया है, ये आपको ध्यान रखना है। और इसकी घोषणा किसने करी है? सिक्किम के मुख्यमंत्री प्रेम सिंह तमांग ने करी है। सिक्किम ने 1 अप्रैल 2006 को या उसके बाद नियुक्त राज्य सरकार के कर्मचारियों के लिए पुरानी पेंशन योजना बहाल कर दी है। महत्व क्या होगा? 31 मार्च 1990 को या उससे पहले नियुक्त कर्मचारियों को सिक्किम सेवा पेंशन नियम 1990 के तहत लाभ मिलेगा। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, भगवत गीता पर हाथ रखकर शपथ लेने वाले पहले भारतीय मूल के ऑस्ट्रेलियाई सीनेटर कौन बने हैं? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा option B, Varun Ghosh. Friends ये फोटो है वरुण घोष जी की। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, दक्षिणी रेलवे की पहली ट्रांस वुमेन ट्रैवलिंग टिकट परीक्षक कौन बनी है? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी, सिंधु गणपति। सिंधु गणपति दक्षिणी रेलवे की पहली ट्रांस वुमेन ट्रैवलिंग टिकट परीक्षक बनी हैं। फ्रेंड्स ये है फोटो सिंधु गणपति जी की। अगर हम डिटेल में समझें फ्रेंड्स तो आपको भारत के में जो प्रथम नियुक्त महिलाएं हैं इनसे जुड़े हुए कुछ क्वेश्चन आपको रिवाइज करवा देता हूं। देखो फ्रेंड्स, रिवीजन काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है, अगर आप साथ साथ में रिवाइज करते हो तो चीज़ें आपके साथ बिल्कुल अप टू डेट रहती हैं। तो मैं आपको बता देता हूँ कि सीआईएसएफ की प्रमुख बनने वाली जो पहली महिला बनी है ना, नीना सिंह बनी है। डबल स्टार मार्क कर लीजिए। रेलवे बोर्ड की पहली महिला अध्यक्ष और सीईओ कौन बनी है? जया वर्मा सिन्हा। सीसीआई यानी कि भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग की पहली महिला अध्यक्ष बनी है रवनीत कौर। भारतीय सेना की पहली महिला चिकित्सा अधिकारी कौन बनी है? गीतिका कौल। ये सभी एक्स्ट्रा फैक्ट्स आपने ध्यान रखने हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ।
नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, प्रोफेसर अजय कुमार सूद ने स्टेम में भारतीय महिलाओं और लड़कियों का प्रतिनिधित्व करने के लिए किस पोर्टल का अनावरण किया है? देखो फ्रेंड्स, यहाँ पे वर्ड आया है ना स्टेम, इसका फुल फॉर्म सबसे पहले आपको बता देता हूँ। स्टेम का फुल फॉर्म है science, technology, engineering, mathematics and medicine, ठीक है, ये स्टेम का फुल फॉर्म है। तो इसमें पूछा गया है कि स्टेम में भारतीय महिलाओं और लड़कियों का प्रतिनिधित्व करने के लिए किस पोर्टल का अनावरण किया गया है। राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा option A, Swati portal. Detail में अगर हम समझें, सबसे पहले आपको स्वाति पोर्टल का पूरा नाम बता देता हूँ, साइंस फॉर वुमेन और टेक्नोलॉजी एंड इनोवेशन। 11 फरवरी 2024 को विज्ञान में महिलाओं और लड़कियों के अंतर्राष्ट्रीय दिवस के अवसर पर भारतीय राष्ट्रीय विज्ञान अकादमी नई दिल्ली ने स्वाति पोर्टल का शुभारंभ किया है। और मैं आपको स्टेम का फुल फॉर्म भी बता चुका हूँ, स्वाति पोर्टल में स्वाति का फुल फॉर्म भी आपको बता चुका हूँ। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, चेन्नई सुपर किंग्स ने आधिकारिक तौर पर आगामी इंडियन प्रीमियर लीग 2024 सीजन के लिए किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा ऑप्शन ए, कैटरीना कैफ। याद रखना है कैटरीना कैफ को चेन्नई सुपर किंग्स ने आईपीएल 2024 सीजन के लिए अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। अब देखो फ्रेंड्स, क्वेश्चन की टाइप थी ब्रांड एम्बेसडर, तो मैं आपको महत्वपूर्ण ब्रांड एम्बेसडर रिवाइज करवा देता हूँ। फिट इंडिया मूवमेंट के नए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं नरेंद्र कुमार यादव, इसको तो आप डबल स्टार मार्क कर लीजिए। हुंडई मोटर इंडिया लिमिटेड की ब्रांड एम्बेसडर बनी है Deepika Padukone. Henry Harbin education, इसके ब्रांड एम्बेसडर चेतन भगत। लेस के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं महेंद्र सिंह धोनी। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो की क्वालिटी, वीडियो का कंटेंट और आपके Ravi Sir की मेहनत पसंद आ रही है ना, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक भी दें कि आपको वीडियो कैसी लगती है। फ्रेंड्स, आप सभी की डिमांड पे ही ना मैंने daily current affair क्लास फिर से स्टार्ट कर दी है और आप सभी की सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है हमें। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, फिनलैंड का नया के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा option A, Alexander Stubb. Alexander Stubb Finland के नए राष्ट्रपति बन गए हैं। यह है फोटो फिनलैंड के नए राष्ट्रपति अलेक्जेंडर स्टब की। फिनलैंड की बात कर लेते हैं, महा किस महाद्वीप में है? यूरोप महाद्वीप में। राजधानी है हेलसिंकी। प्रधानमंत्री हैं पेटेरी ओरपो ओरपो और मुद्रा क्या है? यूरो है फिनलैंड की। लोकेशन देख लेते हैं, यहाँ पे हमारा ये प्यारा प्यारा भारत है, ठीक है। और अगर आप वेस्टर्न साइड जाओगे, यानी कि पश्चिमी साइड जाओगे फ्रेंड्स, तो यहाँ पे आपको मिलेगा फिनलैंड, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो ये है फिनलैंड देश। और हाल ही में कुछ नियुक्त जो प्रधानमंत्री या राष्ट्रपति, उनका हम क्विक रिवीजन कर लेते हैं। अहमद अवद बिन मुबारक यमन के प्रधानमंत्री बने हैं। क्रिस हिपकिंस न्यूजीलैंड के प्रधानमंत्री बने हैं। जेवियर माइली अर्जेंटीना के राष्ट्रपति बने हैं। ल्यूक फ्रीडन लग्जमबर्ग के नए प्रधानमंत्री बने हैं। ये सभी एक्स्ट्रा फैक्ट्स आपने ध्यान रखना है।
नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश के अयोध्या में राम मंदिर का दर्शन करने वाले पहले विदेशी नेता कौन बने हैं? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा option D, Biman Prasad. Biman Prasad Fiji के डिप्टी पीएम हैं। ये उत्तर प्रदेश के अयोध्या में राम मंदिर का दर्शन करने वाले पहले विदेशी नेता बन गए हैं। ये है फोटो बिमान प्रसाद जी की। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, क्रिकेट के तीनों फॉर्मेट में टॉप पर पहुंचने वाले क्रिकेट इतिहास के पहले गेंदबाज कौन बने हैं? राइट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन का हमारा option B, Jasprit Bumrah. Jasprit Bumrah cricket के तीनों फॉर्मेट में टॉप पर पहुंचने वाले क्रिकेट इतिहास के पहले गेंदबाज बन गए हैं। आखिरी क्वेश्चन है इस वीडियो का, फरवरी 2024 में केंद्र सरकार ने किस राज्य में मोबाइल स्वास्थ्य पहल किलकारी और मोबाइल अकादमी की शुरुआत की है? राइट आंसर हो जाता है option C, A and B दोनों, महाराष्ट्र और गुजरात। महाराष्ट्र राज्य और गुजरात राज्य में केंद्र सरकार ने मोबाइल स्वास्थ्य पहल किलकारी और मोबाइल अकादमी की शुरुआत करी है। उद्देश्य क्या होगा? महाराष्ट्र और गुजरात में सार्वजनिक स्वास्थ्य बुनियादी ढांचे को मजबूत करना। किलकारी कार्यक्रम अवलोकन के बारे में जान लेते हैं। उद्देश्य क्या है? प्रजनन, मातृ, नवजात और बाल स्वास्थ्य देखभाल पर ध्यान केंद्रित करते हुए IVRS के माध्यम से साप्ताहिक बहत्तर ऑडियो संदेश वितरित करना। और मोबाइल अकादमी की पहल के बारे में जान लेते हैं। मोबाइल फ़ोन के माध्यम से सुलभ मुफ्त ऑडियो प्रशिक्षण पाठ्यक्रम के माध्यम से आशा कार्यकर्ताओं के ज्ञान और संचार कौशल को बढ़ाना है। फ्रेंड्स, ये वीडियो हो गई है कंप्लीट। जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे पंद्रह मैंने आज की वीडियो में इंक्लूड किए हैं। पंद्रह क्वेश्चन सफिशिएंट हैं। पूरे महीने के एंड में ना फ्रेंड्स आपको पता है कितने क्वेश्चन मिलने वाले हैं? चार सौ के आसपास क्वेश्चन मिलने वाले हैं। इतने क्वेश्चन अगर आप पढ़ लेते हो ना, इससे बाहर आपको एक भी क्वेश्चन नहीं मिलेगा, क्योंकि बहुत रिसर्च करने के बाद आपके लिए मैं बेस्ट क्वेश्चन रखता हूँ अपनी वीडियोस में, ठीक है। लास्ट में हम बात करेंगे आपके लिए ई बुक की और मोबाइल एप्लीकेशन की, तो उससे पहले आप ना टेस्ट लगा लीजिए। तो क्वेश्चन है हमारा, पंद्रहवें आई सी सी अंडर नाइनटीन विश्व कप दो हज़ार चौबीस का एक दिवसीय खिताब किसने जीता है? चार ऑप्शन है आपके पास, आंसर आपने कमेंट बॉक्स में देना है। फिर टेस्ट आप ज़रूर लगाना। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो हुई है कंप्लीट। अब हम आपके लिए इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। सबसे पहले आपको बता देता हूँ कि हमारी ना मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च हो चुकी है Ravi study I Q G K नाम से। यहाँ पे आप जीके का Current Affairs का क्विज लगा सकते हो, ठीक है। थोड़ा सा अभी वर्किंग मोड पे आई है, थोड़ा सा टाइम लग सकता है इसको मतलब अपडेट होने में। और इसी के साथ आपको बताना चाहता हूँ आपके Ravi Sir की जो पेड पीडीएफ की वेबसाइट है W W W dot Ravi books P D F dot com, ये भी लॉन्च हो चुकी है। यहाँ पे आप Ravi Sir की जो Current Affairs की eBOOK है, Polity, Geography, History की eBOOK है, All Subject की eBOOK को बाय कर सकते हो। एक तरह का फ्रेंड्स Ravi Sir ने नोट्स रखा है इसमें, ठीक है, और बेस्ट कॉन्टेंट रखा गया है फ्रेंड्स eBOOK के अंदर। यकीन मानिए फ्रेंड्स, मैंने बहुत मेहनत करी है आप सभी के लिए eBooks को बनाकर, ताकि आप एग्ज़ाम से पहले बहुत अच्छे से तैयारी कर सको आप, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.